हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग? आज से एक डेढ़ साल पहले मैंने आप लोगों को फ्रैम्स बिजनेस के बारे में बताया था कि किस तरीके से आप लोग, अगर आप लोगों के पास बहुत पैसे कम हैं तो आप लोग फ्रैम्स का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। क्या बताया था एक बार रिकैप में दिखा देता हूँ आप लोगों को। देखिए, आप लोगों को फ्रैम्स के लिए एक तो लेना था कोई किसी भी तरीके का फ्रायर, फ्राई करने के लिए, ठीक है। एक तो किसी भी तरीके का आप लोगों को फ्रायर लेना था, एक नंबर। दूसरे नंबर पे आप लोग को लेना था हांडा मशीन, जिसके अंदर आप लोग मसाला मिक्स करते। तीसरे नंबर पे आप लोग को लेना था packing machine, और चौथे नंबर पे आप लोग को लेना था कंप्रेसर, और एक और मशीन थी हाइड्रो, ठीक है। फ्रायर आप लोग का जुगाड़ के अंदर बीस हज़ार रुपये के अंदर हो जाता था। हांडा आप लोगों का पचपन हज़ार रुपये के अंदर हो जाता था। packing machine एक लाख साठ हज़ार रुपये, कंप्रेसर अट्ठाईस हज़ार रुपये और हाइड्रो अट्ठाईस हज़ार रुपये। ये था आज से एक साल पहले आपका जो फ्रैम्स का प्लांट था उसकी ये मशीनें थी। इसके अलावा रेडीमेड रैपर्स मार्केट में अवेलेबल थे दो सौ साठ, दो सौ अस्सी रुपये किलो के हिसाब से, जो कि आपको एक रैपर इसमें लगभग एक रुपये का पड़ता था, एक रुपये के आसपास एक रैपर पड़ता था। लेकिन अब क्योंकि 100 माइक्रोन से ऊपर का हो गया तो जितने भी रैपर्स ये आएंगे अब 100 माइक्रोन से तो लगभग डेढ़ रुपए का आपको एक रैपर ये पड़ने वाला है। तो आइए जानते हैं कि इस टाइम क्या है आपको फ्रैम्स के बिजनेस में कुछ प्रॉफिट हो सकता है या नहीं हो सकता है। देखिए, जितने भी हमारे फ्रैम्स के हैं, ये मशीनों का मैं हटा रहा हूँ आपको, आप नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ये उनके लिए है जो आगे बिजनेस करना चाहते हैं, एफएमसीजी में आना चाहते हैं। अब जो हमारा जो माल आता है वो लगभग अगर आप खुदरा में लेते हैं तो चालीस से चालीस से पैंतालीस रुपये किलो के बीच में आता है, ठीक है। एक किलो फ्रैम्स जब फ्राई होता है तो लगभग 800 ग्राम 900 ग्राम, एक किलो हज़ार ग्राम मान लेते हैं, क्योंकि तेल वगैरह भी होता है उसमें, एक हज़ार ग्राम के आसपास होता है ये। इसके अंदर हम मसाला मिलाते हैं लगभग 100 ग्राम, 100 ग्राम इसमें हम मसाला मिला देते हैं। चालीस पैंतालीस रुपये का ये हो गया, 100 ग्राम आपका मसाला हो गया। मसाला लगभग डेढ़ सौ रुपये किलो आपका आता है। तो डेढ़ सौ रुपये किलो में से अगर आप 100 ग्राम निकालते हैं तो तीस रुपये का आपका मसाला हो गया। अब इसमें तेल जो लगता है लगभग एक किलो में 600 ग्राम तेल लगता है। अगर एक सौ चालीस रुपये भी तेल लेते हैं तो सत्तर रुपये का तेल हो गया आपका। अब मोटा मोटी आप जोड़ लीजिए, चालीस रुपये का फ्रैम्स हो गया, तीस रुपये का मसाला हो गया, सत्तर रुपये का तेल हो गया, तो ये तीन चीज़ें आपकी मिल के फ्रैम्स जो होता है पूरा रेडी होता है। अब कितना हो गया, सत्तर और तीस चालीस, लगभग एक सौ चालीस रुपये में आपका फ्रैम्स रेडी हो गया। एक हज़ार ग्राम, एक हज़ार क्या है, एक हज़ार में क्योंकि हमने इसमें तेल भी लगाया तो ये लगभग बारह सौ ग्राम आपका तैयार हो गया। तो बारह सौ ग्राम जो आपका कितने में तैयार हुआ है, एक सौ चालीस रुपये में बारह सौ ग्राम रेडी हो गया है आपका। अब एक पैकेट में हम लगभग अट्ठारह ग्राम देते हैं, तो अट्ठारह ग्राम अगर आप बारह सौ को, बारह सौ ग्राम को अट्ठारह से डिवाइड करते हैं तो कितना होगा, डिवाइड अट्ठारह, छाछठ पैकेट ये रेडी हुआ आपका। और एक रुपये, डेढ़ रुपये के आसपास एक रैपर हमारा पड़ रहा है, क्योंकि रैपर छाछठ पैकेट को हम पैक करने के लिए रैपर भी यूज़ करेंगे। One point six zero into छियासठ, एक सौ पाँच रुपये का रैपर हो गया आपका। एक सौ चालीस प्लस एक सौ पाँच प्लस कर लीजिए कितना हो गया, ये हो गया आपका एक सौ चालीस प्लस एक सौ पाँच, दो सौ पैंतालीस रुपये, ठीक है। दो सौ पैंतालीस में छाछठ पैकेट रेडी हो गया। दो सौ पैंतालीस को डिवाइड कर दीजिए छियासठ से, तीन रुपये इकहत्तर पैसे के आसपास आपको एक पड़ेगा। ये मोटा मोटी खर्चा मैंने आपको बताया इस टाइम, जबकि सौ माइक्रोन का आप यूज़ करोगे, डेढ़ रुपये का रैपर और बाकी सारा। और ये सब मैंने आपको एक रफ आइडिया बताया एक्स्ट्रा जोड़ के। जब आप इसको लार्ज एक मेजर बहुत सारा करेंगे, बहुत सारा एक साथ प्रोडक्शन लगाएंगे आप एक मास लेवल पे, तो ये और नीचे जाएगा आपका, डिक्रीज़ होगा। तो लगभग साढ़े तीन रुपये मानते हैं। चार रुपये का भी अगर आप ले जाकर दुकानदार को दे देते, पचास पैसे कमा सकते हैं आप, नुकसान अभी भी नहीं है, आप लोग कमा सकते हैं। और इसका जब प्रोडक्शन धीरे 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 बढ़ाएंगे तो इसमें प्रॉफिट बढ़ता जाएगा आप लोग को। दस पैसे बीस पैसे में भी आप लोग करोड़ों रुपए कमा सकते हैं, लेकिन उस लेवल तक पहुंचने के लिए पहले पच्चीस पैसे पचास पैसे इस तरीके से घिसटना पड़ता है। तो आई आई होप आप लोग के समझ में आ रहा हो, क्योंकि बिजनेस अभी जो नया नया करना चाह रहे हैं उनके लिए मैं कैलकुलेशन ये करके दिखाता हूँ। तो आप एक बार मोटा मोटी आप लोग को समझा देता हूँ। चालीस से पैंतालीस रुपये किलो आपका फ्रैम्स आता है, ठीक है, एक हज़ार ग्राम होता है वो। जो मसाला आता है लगभग डेढ़ सौ रुपये किलो आता है, तो उसमें सौ ग्राम अगर हम डालते हैं एक किलो में तो तीस रुपये का मसाला होता है। उसके बाद जो हमारा तेल होता है, अगर एक सौ चालीस रुपये किलो भी लेते हैं तो लगभग पाँच सौ ग्राम छः सात सौ ग्राम के आसपास लगता है। मोटा मोटी सत्तर रुपये आप वो ले लीजिए तेल का, और दस बीस रुपये अगर आप सारा लेबर चार्ज वगैरह भी जोड़ जोड़ते हैं तब भी आप लोग का चार रुपये के अंदर अंदर एक पैकेट तैयार हो जाता है। और जब इसको बढ़ाएंगे क्वांटिटी तो और रेट आपका घटेगा, बढ़ेगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे आपका बहुत ज़्यादा पैसा मशीनों पर नहीं लग रहा, थोड़ा पैसा लगा के आप लोग का ये बिजनेस स्टार्ट हो रहा है। तो मिलेंगे फिर ऐसे नेक्स्ट स्टूडेंट, तब तक के लिए।